नमस्कार अवाश 24 निउज में आपका स्वागत है और आज जो हमारे साथ खास मेमान जूड़ने वाले हैं जिनकी चर्चा पूरे देश में हैं सानो सौकत से और लाख्व छात्रों की प्रेड़ना बने हुए हैं जिहां जब किसी चीज को मेहनत लगन और जद्व जहत से की जाती है तो कोई भी मंदिल असंभव नहीं होती और इसी के मिसाल है बिहार के कटिहार के रहने वाले सुभम कुमार जिहां UPSC जैसी देश की सर्वस्रेस्ट परिच्छा में सर्वच अंक और सर्वच अस्थान प्राप्ट करके मिसीखी देश का गौरो और साथ ही बिहार का गौरो सुभम कुमार ने बढ़ाया है और आज समय नहीं लेते हुए शिब यसे बाते करते हैं और सुभम कुमार दि सबसे पहले अवाशव ज की की तरफ से आपको बदाई देते हैं आपने यह मुकाम फासिल किया है तो बहुत नवाद आप लोगों का अधाक्यों एवरी मच एवरेबरी विद कि सुभं कुमार जी फूरी देश मैं आपने यू दंका मचा करके मचे हुला मिप्जाव की इसदे athletes हो कि जब पहली बार आपने अपने रिज़ेंट को सुना तो किस तरह आपने महसूस किया कैसा महसूस किया। यकीन नहीं हो रहा था काफे अच्छा लगा एंद काफी भावुक भी हो गया था है मुझे यकीन हो रहा था क्यों आ पाप़ जी को यकीन होbyut होगा कि सुभंग जी आप एक मध्यम वर्गिये परिवार से जुड़े हुए हैं आपके माता पिता ने भी जैसी हमें जनकारी मिली की काफी ही परिश्रम करके उन्होंने अपने जीवन को जो है एक जगह पर पहुंचाई है और आपके पीछे भी उन्होंने काफी महनत की है आप अपने परिवारिक प्रिश्ट भूमी के बारे में कुछ दर्सकों से अपना सेर करना चाहेंगे मेरा जॉइंट फैमिली है यहाँ पर पापा चाचा चाची मम्मी सारे लोग साथ में रहते हैं पापा मेरे बैंक मैनेजर है उत्तर बिहार ग्रामीन बैंक में और चाचा जी मेरे एक्यूप्रेशर के डॉक्टर है पूर्णिया जिरा में और पापा जो है सुरुआत से यह कोशिस के कि मुझे अच्छी एजूकेशन मिले इसलिए अपने सैलरे की जो है वो 50-60 आधा से ज्यादा सैलरी जो है वो मेरे और मेरे दीदी के एजूकेशन में लगा दिया कि मुझे जो भी मुझे चाहिए जो भी जिस्वी चीद की जौरत है वो मुझे मिले और मेरी मम्मी और चाची जो है वो घर पे रहती हैं गई घर को देखती है आप जब आपने जब रिजल्ट सुना सुभम जी आप पूने में थे पूने में किस तरह किया आपकी क्या एजुकेशन बगेरा या जॉब पूने में चल रही थी आप पहले से महाँ पढ़ते है लास्ट यर मेरा यूपेसी में चैनित हुआ था मैं मुझे 290 रैंक आई थी उसके तहत मुझे भारतिय रक्षा लेखा सेवा मैं जॉइन किया था इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस और उसी के तहत मेरी वहाँ ट्रेनिंग चल रहे थी तो आप सर्विस में पहले से यूड़े हुए थे और आप इन्याइड गडिया था वस साल म मैं ग्रैजवेट भी भी हुआ था जो इस साल मेरी तिन तारह में तारह में पहला अकाउंट लिखा उस भार पर Tour soup नहीं इसमाड नहीं幾 Qal 수 मुझे 290 रेंका है और फिर मैंने डिसाइड किया कि मुझे वापस लिखना है क्योंकि मुझे ऐसा एक प्लाटवाम चाहिए था जहां पर मैं लोगों के लिए डिरेक्टी काम करता हूं और इसलिए मैं वापस एक्जाम लिखा और फिर सारा स्टेज जो है वो मैंने था और जब आप घर लोटे हैं दो तीन दिनों के बाद तो काफी धोल बाजों के साथ आपका स्वागत किया गया काफी जो है लंबिक कतारे थी किस तरह का उन्भाव आप मांगते हैं इस चीज़ को अपने जीवन में मैं यह सोचा नहीं था कि इतना जादा सैलिबरेशन होगां सख मैं भी शुक हो गया था कि इतने जदे 楽म मिलने के लिया आए और इंफरक्ट अभी तक Altो का आना जो है वह वह आज वह लगा हुआ है वह लोग आ रहें मिल रहें बाते कर रहें आया है मैं कोई प्रोशिस कर रहा कि उनसे मैं कोड़ा सॉचल जिस्रेंसिंग मेंटें करो मास्क वगएर है पॉरन cabinet आ लोग आ रहे हैं उनको मास्क दिया जा रहा है यहां पे उनको सानिटाइज उनका हाथ जो है वो सानिटाइज करवा रहे हैं और कोविड प्रिटोकॉल को फॉलो करते वे हम कोशिस कर रहा हूं कि जो भी लोग आए उनसे मैं मिल लो नहीं बहुत ही अच्छा लगा सुभम जी बहुत अच्छी बात है कि टॉप 10 में तीन जो टॉपर है वो बिहार कहीं है और इन फाक्ट बीच में थोड़ा बिहार से सेलेक्शन कम हुआ था लास्ट यह से थोड़ा देखा गया कि बिहार से भी सेलेक्शन अब इंक्रीज हुआ है कहीं न कहीं जो अपना पहले जैसा सेलेक्शन होता था वो बीच में थोड़ा कमी इसमें देखी गई थी वापस से यह सेलेक्शन जो है वो ज्यादा हो रहा है इंपक्ट यह अच्छी बात है कि जो बिहार के यूद्ध है वो बड़े एक्जाम के तैयारी करते हैं और इंपक्ट इसमें सक्सेस्फुल भी होत है उसकी जो है दिन्चरिया कैसी होती है आप अपने समस्त भारत में और विश्यस करके बिहार के ऐसे चात्रों को क्या आपने तरब से राय या टीप्स देना चाहेंगे एक तौपर से जरूर वो लोग सुनना चाहते हैं यह जिन दिन्चरिया जो था वो एक्तम समाने था म और से जो है वो और यो आपने लृट को में तो यह च्कैनल भी तर और apology करते थे गारा रहाते एक साथ मिल के जिसकेशन भी करते से और जब prelims के बीच का जो time था उसमें मैंने study room join किया हुआ था तो वहाँ पर जाते थे एक time पर एक time तक 4-5 गंचे पढ़ाई करते थे फिर बाहर खाने के लिए निकलते थे फिर जाते थे फिर पढ़ाई करते थे तो ये दिन चरिया रहता था मिला जुला के और दोस्तों के स रहे तो ये मैं कोशिश किया कि मैं घर से भी जुरा रहूं हमेज़ा बात करते रहूं जो भी problem आ रही है वो घर पर बताऊं और अच्छे लोगों के साथ रहूं और लिमिटर लोगों के साथ रहूं और एक proper जो है मेरा जो है वो plan होना चाहिए क्या पढ़ना है कितने देर के लिए पढ़ना है वो थोड़ा मैं decide करके रखता था तो आप जैसे की UPSC ही नहीं जो भी ऐसे एक्जाम है जो कि जिनको हम services मान सकते हैं आप ऐसे चातरों को मुख्य रूप से क्या कुछ tips देंगे कि वो किस तरह से अपनी पढ़ाई को आगे लेके चले इस तरह के services हुए हैं वो भी काफी सारे मुश्किलों का सामना उनको भी करना परा होगा उन्हें भी हर तरह के emotion से गुजरना परा होगा वो भी ups and downs देखे होंगे सो एक यह believe रखते वे अपने में confidence रखना बहुत ज़रूरी है और दूसरे की आपके पास एक proper plan हो आप कुछ भी exam के तयारी करने हैं को प्लान के मुताबिक चलना है और फिर आपको जो है वो consistently मेहनत करने परेगी आप जितना practice घर पे करेंगे उतना ही आसान होगा आपको examination hall में question solve करना सो जितना भी आपको practice करना है वो आप घर पे करें ज्यादा से ज्यादा practice करें अलग-अलग exam environment के लिए आप तयार रहें अलग-अलग question के लिए आप तयार रहें निशित सुभम जी आप तो लाखों हजारों चात्रों के प्रेणा स्रोथ हैं और निशित तोर पे इसको जो है एतिहासिक माना जाएगा और इस इतिहास को लंबे समय तक लोग याद रखेंगे सुभम आप एक मध्यम बर्गे परिवार से हैं आपको बहुत जादा चार्मिंग देखने या इस तरह की जीवन से जीने की आदत नहीं होगी जबसे आपका रिजल्ट आया है आपके घर पे जो है सेक्रों लोगों का ताता लगा हुआ है बधाई सुभकामना देने के हैं बड़े-बड़े ऑपसर भी हैं पदादिकारी भी हैं ऐसे तजब्दे के लोग हैं तो इस महोल को क्या एरजश्ट करना आपको किस तरह भी चल गाया अभी आपका जो टाइमिंग है भी किस तरह से दिन चरिया चल गया है मैं इसको थोड़े अलग तरीके से देखता हूं मेरा यह मानना है कि जब आप यूपेसी की तैयारी स्टार्ट करते हैं तो आपके च्रेनिंग उसी दिन से स्टार्ट हो जाती है जब आपको पहले दिन ये जिसाइड करते हैं कि आपको सिविल सर्विसेस की एक्जामनेशन में आपको बैठना है अगर आप देखेंगे जैसे प्रिलिम्स का स्टेज हुआ वह आपको सिखाता है कि आप जाधा से जाधा चीजों को कैसे आप पहर पा रहे हैं आप जाधा से जाधा नॉलिज को ऐसे देख पा रहे हैं आप समझ पा रहे हैं लॉजिकल एक एनकेवाद बाद लोगों का आना जाना लगा हुआ तो इनकर्फ Yps फूड़ में भी मुझे लोगों के लिए ही काम करना है ज़रूरी है कि मैं लोगों को जानू ने के मैंनेक्ट हो पाऊ उप वह भी ज़रूरी है करता है शुवं आपने जिस एक्जांब में टॉप किया है कुश हिंदुस्तान में ये गर्ब की बात है ये काफी भी जि मेदारी ब्राप है इस कास्गे से आप अभी तक क्यों एक स्ट्वौडेंट अप सर्विसे में जाएंगे ओपको इसके जिम्मेदारिया भी होंगी, आप किस नजरिये से इसको देखते हैं? मैं देखता हूँ कि यह जो आने वाला टाइम है वो चुनाती पॉर्ण होगा, बट मुझे उस चीद के लिए तयार रहना होगा, जो भी रोल मुझे दिया जाएगा, मैं कोशिस करूँगा कि मैं उसे अच्छे से निभाओं, मैं लोगों उसे connect रहना चाहता हूँ, मैं लोगों के लिए काम करने के लिए मैं ये service जॉइन किया हूँ, मेरी कोशिस यही रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो पाए, उनका उठान हो पाए, जो जिस चीज, जिस एम को मैं लेके आया हूँ, कि मैं लोगों का life में अगर मैं change कर पाऊं, तो वो उस एम के साथ मैं इसको continue करना चाहता हूँ, और जहां तक सरकार की बात है और जहां तक policy implementation की बात है, मैं कोशिस करूँगा कि जो भी policies हैं government की, वो लोगों तक पहुंचे और एक awareness generate हो, और लोग जो हैं वो impaired feel करें, जो है हर angle से वो impaired हो. आप जानते हैं कि पदाधिकारी होते हैं, जिला अस्तर पर भी होते हैं, राज्य अस्तर पर भी होते हैं और केंद्र के अस्तर पर भी होते हैं. बहुत सारे ऐसे पदाधिकारी हैं जिन्हें वो post मिलता है, तो वो फाइलों में सिम्टे हुए जो काम होते वो देखते हैं. एक पदाधिकारी जब अपने sales नजरिये से देश को, समाज को और अपने काम को अलग तरीके से देखता है, तो निसी तोर पर भीर में भी अलग दिखता हैं और कुछ अलग करनी की जज़वा भी रखता हैं. क्या आप भी ऐसी सोच रखते हैं कि हमारे देश में जो भी प्रथा अभी चलती आ रही है, उसमें कुछ regulation की ज़रुवत है, या आप अपनी भी सपने देखते होंगे, क्या regulation करना चाहेंगे? किस चीज में regulation की बात कर रहे हैं? आपको जो भी दाई तुम हम इसमें मिलेगा, आप एक जिला के तौर पर ही अगर मानके चले, तो आपको क्या लगता है कि एक पदाधिकारी जो अपने पोस्ट को निर्वाह करता है, जनरल स्टेडूल में उससे थोड़ा सा extraordinary हो करके, थोड़ा सा social हो करके, क्या इस पद को और भी बेहतर बनाया जा सकता है, आप इसमें क्या जोड़ना चाहेंगे? जरूर ये बहुत जरूरी है कि जो भी लोग आ रहे हैं वो काम, जो काम करने का तरीका है, वो अगर लोगों से connected होके वो काम करेंगे, क्योंकि आप ultimately हम लोग जो हैं वो civil servant है, वो लोगों के servant है, तो हम लोगों के लिए काम करने के लिए आते हैं, तो अगर मैं उन लोगों से जूर करके, और लोगों का participation अगर स्किम्स में रखेंगे, तो वो कहीं न कहीं वो ज़्यादा successful होगा, और लोग उससे ज़्यादा connected feel भी करेंगे, और दूसरी बात यह है कि मैं कोशिश करूँगा कि जैसे जनता दरबार का concept होता है, कि आप कुछ-कुछ दिनों में regularly आप meeting रखते हैं लोगों के साथ, और आप video conferencing के तुरू आप जितने भी administration के लोग हैं, उनके साथ आप constantly touch में रह सकते हैं, तो यह सब चीजों को मैं करने के कोशिश करूँगा, और सुरवात में मैं कोशिश करूँगा कि मैं जिस भी district में posted हूँ, उस district के बारे में जानू, वहां के problems के बारे मैं जानू, क्योंकि हर district का अपना, खुद का unique problems होते हैं, तो मैं उसका solution, मैं कोशिश करूँगा कि अपने team को ऐसे बनाऊ, अप मेरे साथ जो लोग रहेंगे, उनकी मदद से मैं ऐसे solution लेके आऊ, जो कि उस district के problems को solve करता है, निसीत तोर पर हमारे भी सुबकामना है, आपके साथ कि आप जहां पर भी पहली post join करें, आप निसीत तोर पर वहां पर काविले कारिफ जो है काम करें, अपने तरिके से, सुबं जी एक चीज हम जानना चाहेंगे, कि आपके अभी तक के जीवन काल में, इस achievement के प्राप करने तक में, अपने माता-पिता, अपने समाज और अपने परिवार का जो भूमिका होता है, जो युगदान होता है, उसको आप किस तरह से बतलाना चाहेंगे हमारे दर्सकों को? यह बहुत ब़रा युगदान है, मेरे परिवार वालों का, अपने पापा से हमेशा टच में रहता था, हर दिन मैं, अगर मेरी बात मम्मी से नहीं होती थी, तो मम्मी सो नहीं पाती थी, तो हर दिन मैं मम्मी से बात करता था, और पापा जो है, मुझे हमेशा से positively motivate करते रहे, मुझे में हमेशा विश्वास दिलाया, मुझे में हमेशा विश्वास रखे और अगर मुझे ऐसा कभी नहीं लगा कि अगर मैं फेल करता हूँ तो मेरे परिवार वाले मेरे साथ नहीं रहेंगे सपोर्ट मुझे मिला आपने को एक या दो दिन पहले एक आपका वीडियो काफी ही चर्चित रहा आपने अपनी मात्री में बात कि और लोगों ने कफी तहें दिल से उसे पसंद किया ये भी एक मिटी से जुडाओ और एक फुसकू होती है क्या कहना चाहेंगे अपने मिटला है वो आते हैं आप वहीं से बड़े होता हैं और अपने culture अपने हैकेज ko जो है उस 똑़े आपको गर्वानिक महसूस करना चाहिए आपको उसकlış होना चाहिए और आप जो भी language वोल रहे है जैसा भी आपका कल्चर है उसको आप respect भी करे और कहीं से भी आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप जो हैं वो छोटे हैं या आप कोई और आदमी आपसे बड़ा हो गया अगर वो कुछ और बोल रहा है कुछ और पहन रहा है आप हमेशा से अगर आप अपने कल्चर को ले करके आप प्राउज फील करेंगे तो आप अपना हंड़ पर संट हर चीज में दे पाएंगे तो मैं अजय बिहारी अजय मिश्लांचल एरिया में रहता हूं लेकिन मैं हमेशा से मैं बाहर भी गया तो मुझे यह हमेशा से प्राउज फील हुआ कि मैं इस धर्की का हूँ यहां का हूँ और मुझे कहीं से भी यह निगेटिव वाली कभी नहीं आए कि मैं क्यों बिहारते हूं या मैं क्यों वहां से निशी तोर पर सुभम आपने पूरे बिहार को प्राउड फील कराया है हलां कि पूरे देश को भी प्राउड फील कराया है अंत में आवाश 24 न्यूज के दर्सकों के लिए और विसेश कर उन युवा चात् अवाश 24 न्यूज के माधियम से क्या संदेश देना चाहेंगे सुभंदी या अखरी सवाल है हमारा आप उसमें पूरा जो है अपना जान लगा दे कि तीन चार साल का महनत होता है और इससे आपका जो है वो लाइफ डिसाइड होता है और यह मैं कहना चाहूं कि सफलता और असफलता यह जो है वो जिन्दगी का पार्ट है अगर आपको किसी कारण वश अगर असफल हुए हैं तो आप हिमत रखिए आप हिमत मत हारिए और आप किसी कोई नए चीज के लिए फिर से कोशिस करें कोशिस हमेंसा करते रहें तो इस बाइन करें छोटी चोटी डार्गेट आप धिस चीजिल करें तो इस वज़ए तरीकी से अगर आप एस सहूंच रखेंगे और इस्तरीके Zac अकर आप प्लानिंग करेंगे तो आप भी हर हर जिद्गी में हर मुकाम को आप भी अचीव करें। मैं इसके सब एक चीज़ आइड करना चाहूंगा। तो आपके खास-पास वाले लोग भी शुरक्षित रहेंगे, आप भी शुरक्षित रहेंगे। तो मैं यह आगरा करूँगा सारे लोगों से, कि आप जल्दी से जल्दी जो है वो टीका जो है वो लगवाया। जिस दिन मेरा चौड़ासे दिन पूरा हुआ था, उस दिन मैं जाके सब्सक्राइड लगवाया। मैं आगरा करूँगा कि सारे लोग जो है वो जल्दी से जल्दी सेकेंड डोस जो है बोले। निशीत और पर आवाज 24 निउज के दर्सकों से जैसा कि सुभम कुमार जिने अपील किया है कि आप वैक्सिन जरूर लें तो निशीत और पर हम भी आप में करते हैं कि आप वैक्सिन जरूर लें। सुभम कुमार आपने अपने ब्यस्त जो है दिन्चरिया में से अवाज 24 निउज के लिए समाई निकाला इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं और आपके आने वाले उजीवल भविष्य के लिए आपके उस नए डाइतों के लिए हम सुभकामना देते हैं और सुभम कुमार बहुत जन्वाद आपको नमस्कार आपको भी थांक्यू तो यह थे सुभम कुमार जो कि कि कि